पॉस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत यूपी के मुख्या योगी आदितनाथ के मेरत आगमान के दोरान ग्राम बिजाली की एक वीडियो विवात का कारण बन गई कोरोना पेशन्ट के कारण होट स्पोर्ट बनाये गए इस गली का यह वीडियो था इसमें सीम योगी बुजूर्ग से कोवीड प्रोटोकाल का पालन शुनिशित करने की अपील करते नजर आ रहे हैं लेकिन देखते ही देखते यह परचारित कर दिया गया कि सीम योगी को उस गली में बुजूर्ग ने घुसने नहीं दिया यह बुजूर्ग कोरोना की बद इंतजामी के कारण मौजूदा सिस्टम से खासा नराज थे ऐसा सोशल मीडिया पर दावा किया गया नमस्कार मैं हूँ रवी शर्मा और आप देख रहे हैं फ़र्दवाई.tv वीडियो वाइरल हुआ तो चारो तरफ हल्ला मच गया पक्रशकार वे विरोधियों ने सोशल मीडिया पर वियंग के बान मार मार कर उन लोगों का जिनना दुभर कर दिया जो आम तोर पर टतस्ट हैं आज इस विवाद के जनक के खिलाफ खरकोदा पुलिस में रिपोर्ट दरज कर ली जिस विक्ति के खिलाफ मुकदमा दरज किया गया उसका नम ओमवीर यादव है उसे कॉंग्रेसी निता बताया गया है आईए पहले देखते हैं वह वीडियो जिसे लेकर विवाद ख़ड़ा किया गया है आज इस बारे में देहात पुलिस अधिक्षक केशव कुमार ने यह जानकरी थी माननिय मुक्हमंतरी जी के दौरा ग्राम विज्वाली जनपद मिरठ में ध्रमन के दौरान कोविट संक्रमित परिवार के सदस्य से कंटेन्मेंट जोन के बाहर मुलाकात की गई एवं उनकी कुशलता पूछी गई उसी समय का एक वीडियो ट्विट करके भामक सूचना फैलाई जा रही है यह सूचना पूर्ण रूप से नराधार है संपूर्ण वीडियो लब्ध है एवं उस वीडियो में स्वता इसपष्ट है कि इस तरह की कोई बात नहीं है इस भामक सूचना फैलाने के लिए को ग्राम बिजॉली में होट स्पोर्ट बनाने की याद आई थी गाउ में कोरोना के 11 संकरमित लोग थे लेकिन मुख्यमंत्री आगमन से पूर्व तक किसी ने कोई सुध नहीं ली स्वास्ति भाग की पियसी का भी बुरा हाल था इतना ही नहीं मेरट शहर से ग्राम की गई थी इसके लिए बकाइदा टेंट वे कुरसी पेजल आदी के विवस्था की गई थी लेकिन कहते हैं ना चार दिन की चांदनी फिर अंधिरे रात यह बात और है कि चांदनी चार दिन के नहोकर चंद घंटों में ही खतम भी हो गई मेरट मेडिकल कॉलिज में वही ब सब्सक्राइदार अफसरों ने ऐसा अपनी नाकामी छिपाने के किया है लेकिन यहां सवाल उठता है क्या मेरट भाजपा के दो सांसद वे छे विधाये वे अन्य जन प्रतिनिध्यों को भी यह नहीं दिखता किस की किस तरह सच को मुख्यमंत्री से छिपाया गया है या य यह मान लिया जाए कि जन प्रतिनिध्यों की भी इसमें मिली भागत है या फिर वे भी सच को सच कहने का साहस हो चुके हैं ये वे सवाल हैं जिनका जवाब आज मेरट की जनता अपने सभी जन प्रतिनिध्यों से पूछ रही है इस खबर में फिलाल इतना ही कोरोना काल में स झाल झाल